Hello friends, welcome to A one tutor. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे St.Xavier's college ranchi के बारे में। मैंने एक दो वीडियो बनाया था, फिर भी बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे बहुत चीज़ों को लेके, तो मैं कमेंट्स को आ, मैं जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे, सवाल पूछे गए थे, उनके बारे में तो मैं बताऊंगा ही, साथ ही स-, ह-, हर कुछ आपको बता दूंगा इस कॉलेज के बारे में। आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम, आ, फाइनली होगा कि नहीं होगा, आपका, आ, क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए इस कॉलेज में admission के लिए, साथ ही कितने सीट्स हैं, कितने शिफ्ट में आपकी, आ, पढ़ाई होती है, सारा कुछ और सारा कुछ देख लेंगे। ओके, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इसका प्रोस्पेक्टस है। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम Graduation यानी कि यूजी, बीए, बीएससी, बीकॉम में होगा कि नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, लास्ट ईयर में तो आपको मालूम है कोविड के कारण आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं हुआ था, 19 में आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। एंट्री-, एंट्रेंस एग्ज़ाम भी होता है और कुछ सेलेक्टेड डिपार्टमेंट में आपका इन-, आ, जिनका एंट्रेंस एग्ज़ाम निकल जाता है उनका इंटरव्यू भी होता है, ठीक है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। लेकिन, आ, 2020 में कोविड के कारण एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं हुआ, आपका जो इंटरमीडिएट में मार्क्स हैं उसी के अकॉर्डिंग आपका एग्ज़ाम हुआ था। और दोस्तों इस बार भी आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम में भी कम चांसेस है कि आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा। ओके, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। खैर, अगर एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है या नहीं होता ये तो बात की बात है, अगर आप हमारे चैनल पर बने रहते हैं तो इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा, तो इस चीज़ के लिए आप बिल्कुल सिक्योर रहिए। अब हम लोग बात करते हैं admission प्रोसेस यूजी पीजी का क्या होगा। तो आप यहाँ पे देखिए, देखना शुरू करिए। जैसे कि यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, आर्ट्स में अगर आप, अ, St.Xavier's college में आर्ट्स में admission लेते हैं तो यहाँ पे दो शिफ्ट में आपकी पढ़ाई होती है। फर्स्ट शिफ्ट 9 बजे से 2 बजे तक, फिर 2 बजे से 6 बजे तक। यहाँ पे आपका शिफ्ट दिया गया है, पहले यहाँ पे आपका सब्जेक्ट दिया गया है English, Hindi, economics, geography, history, political science और सोशियोलॉजी। यहाँ पे आपका शिफ्ट देख सकते हैं, साथ ही नंबर ऑफ सीट्स भी है, किस डिपार्टमेंट में फर्स्ट शिफ्ट में कितना सीट है और सेकेंड शिफ्ट में कितना शिफ्ट है। ओके, रिमार्क में आप यहाँ पे अगर आपको admission लेना है तो आपके कितने मार्क्स आने चाहिए, एग्रीगेट मार्क्स कितने आने चाहिए और यहाँ पे कितने मार्क्स कम से कम आपको not less than कितने मार्क्स आने चाहिए। जैसे कि आपको इंग्लिश में लेना है तो आप रिमार्क में चेक कर सकते हैं, हिंदी का चेक कर सकते हैं, सेम इसी प्रकार से कॉमर्स का यहाँ देखते हैं। कॉमर्स का भी दोस्तों आपका दो शिफ्ट में आपका पढ़ाई होती है, 6 बजे से लेके 6:45 से लेके 10 ए एम तक, फिर, अ, 2:10 से लेके 6:45 तक। यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो 366, अ, वन शिफ्ट में, फिर सेकेंड शिफ्ट में भी 360 सीट्स होते हैं। फिर यहाँ पे रिमार्क में देख सकते हैं, अगर आपको admission लेना है तो अकाउंट्स में कितने मार्क्स आने चाहिए, बिजनेस स्टडीज़ में कितने मार्क्स आने चाहिए, इकोनॉमिक्स में कितने मार्क्स आने चाहिए। ओके, इस प्रकार से आप देख सकते हैं।
साइंस का यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, हर एक डिपार्टमेंट में यहाँ पे सिक्सटी सीट है। सॉरी, यहाँ पे बॉटनी को छोड़ के हर एक डिपार्टमेंट में यहाँ पे सिक्सटी सीट है। रिमार्क में आप देख सकते हैं आपको मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट में कितने मार्क्स आपके रहने चाहिए इन सारे सब्जेक्ट में। ओके, तो ये आप देख सकते हैं। सेल्फ देख सकते आर्ट सेल्फ फाइनेंस्ड कोर्स क्या है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ई एल एल यानी कि English language and literature self financed, फिर bachelor of animation and interior design, bachelor of arts in journalism and mass communication में नंबर ऑफ सीट्स आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पे कॉमर्स का दोस्तों बीबीए का है, फिर यहाँ पे सारा दिया गया है banking and insurance, international accounting. Science का भी देख सकते हैं बायोटेक्नोलॉजी, फिर यहाँ पे सीएस यानी कि bachelor of science in computer application, फिर है IT bachelor of science in information technology. Okay, under graduate का सेल्फ अलायंस कोर्स भी देख सकते हैं यहाँ पे आप, आ, जैसे कि यहाँ पे B B A, B F M O, bachelor of finance market operation, B R M, B C M, okay, B F T यानी कि bachelor of final technology, number of shift, shift one, shift two का, और मार्क्स यहाँ पे कितने आपके आने चाहिए ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और किसी भी प्रकार का डाउट होता है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।